बहराइच के हरदी थाना क्षेत्र के गांव में एक बार फिर भेड़िया सक्रिय हो गया है। जी हां, बृहस्पतिवार रात भेड़िए ने हमला कर बालक समेत दो मासूमों को जख्मी कर दिया। दोनों बालकों का इलाज जारी है। मासी क्षेत्र में लगभग दो सप्ताह से भेड़ियों का कोई हमला नहीं हुआ था, जिससे गांव के लोग राहत की सांस ले रहे थे। लेकिन बृहस्पतिवार रात को अचानक भेड़िए ने फिर से हमला कर दिया, जिसके कारण पूरे क्षेत्र में फिर से दहशत का माहौल है। समस्तीपुर स्टेशन के आउटर सिग्नल पर गुरुवार की रात जयनगर से नई दिल्ली जा रही स्वतंत्र सेनानी एक्सप्रेस पर असामाजिक तत्वों ने जमकर पथराव किया। इस घटना में कुछ यात्रियों को हल्की चोटें भी आई है, जिनका उपचार समस्तीपुरा में ही करवाया गया। फिलहाल इस मामले को लेकर रेलवे की जांच जारी है। चीन ने एक बार फिर अरुणाचल प्रदेश पर अधिकार जमाने की कोशिश की है। भारतीय पर्वत रहवासियों ने अरुणाचल प्रदेश के एक पर्वत का नाम छठे दलाई लामा के नाम पर रखा है तो चीन आग बबूला हो उठा। चीन ने इस फैसले पर नाराजगी जाहिर की है। बिहार में जितिया व्रत के दौरान नदी और तालाबों में डुबकी लगाने गए कम से कम छियालीस लोगों की मौत हो गई। मृतकों में सैंतीस बच्चे शामिल हैं। पुलिस के मुताबिक ये घटना 25 सितंबर को आयोजित जीवित्पुत्रिका व्रत महोत्सव के दौरान राज्य के पंद्रह जिलों में हुई। दिल्ली में स्टैंडिंग कमेटी के चुनाव पर टकराव लगातार बढ़ता जा रहा है। आम आदमी पार्टी ने एक सदस्य के लिए प्रस्तावित चुनाव में शामिल होने से इनकार कर दिया है। दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया और मेयर शैली ओबरॉय ने कहा है कि चुनाव पाँच अक्टूबर को ही होगा। आज चुनाव के लिए जारी किया गया आदेश अवैध है। उन्होंने कहा कि सदन की अध्यक्षता कोई अधिकारी नहीं कर सकता है। इससे पहले गुरुवार को भी देर रात तक सदन में हंगामा होता रहा।